नमस्कार साथियों, The Dignity के यूट्यूब प्लेटफॉर्म में मैं आशुतोष आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, SSC GD का आपका जो है score card जारी हो चुका है। अब बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे विद्यार्थी बहुत ज्यादा कंफ्यूज हैं कि सर हम अपना score card कहाँ चेक करें, कैसे चेक करें। तो देखिए, मैं आप सभी को बताना चाहता हूं, बिल्कुल भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। SSC GD के अंतर्गत जो भी आप score card चेक करेंगे वो ऑथेंटिक रूप से SSC की वेबसाइट पर ही चेक होगा। अब अभी क्या हो रहा है कि एकदम से तीस-तीस लाख बच्चे जो है वो एकदम से आपका जो है उस वेबसाइट पर आपका रीच कर रहे हैं और इस कारण से वो वेबसाइट क्रैश चल रही है। लेकिन फिर भी मैं बता देता हूं आपको कि आपको चेक कैसे करना है। देखिए, जैसा कि ये आप SSC की वेबसाइट पर जाएंगे, ये सामने इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा और ये देखिए, ये लिखा हुआ है uploading the marks of constable in CAPF, SSC and rifleman GD in Assam Rifle and spy in Narcotics Control Bureau, है ना। ये पूरा आपका जो है ये आपका दिया गया, ये देखिए आठ मई का, और ये पूरा इन्होंने बताया है कि भाई ये अपलोड हो चुके हैं मार्क्स आठ पांच दो हजार तेईस से तेईस पांच दो हजार तेईस तक। तो आप registration number, registration password के थ्रू जो है अपने मार्क्स चेक कर सकते हैं। कब तक चेक कर सकते हैं? तेईस पांच दो हजार तेईस तक चेक कर सकते हैं। तो बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। और यदि आपका ये पेज ओपन हो जाता है तो बहुत अच्छा है, बहुत इजी है। आप यहां पर पेज ओपन करके यहां पर अपना registration number डालें, यहां अपना password डालें और तुरंत लॉगिन करें और आपके सामने जो जीडी का आपका जो है आप उसे आराम से देख पाएंगे। बहुत सारी वीडियोस, बहुत सारे नए आपके जो ब्लॉग्स हैं, बहुत सारी जो वेबसाइट्स हैं वो आपको कह रही हैं कि हम आपको आपका score card दिखा देंगे, हम आपको अपना score card दिखा देंगे, लेकिन वहां जाकर परेशान होने की आवश्यकता नहीं है दोस्तों। आपका जो score card है वो ऑथेंटिक रूप से आप किसी भी इंटरफेस में चले जाएं वो आपको लाएगा कहां पर, SSC की वेबसाइट पर। और SSC की वेबसाइट अभी थोड़ा सा आपके पास अगर मोबाइल इंटरनेट है या आप नॉर्मल इंटरनेट का यूज कर रहे हैं, जैसे मैं ब्रॉडबैंड का यूज कर रहा हूं, तो यहां पर आपका जो है ये SSC की वेबसाइट ओपन हो रही है। लेकिन अगर बात की जाए आपके नॉर्मल मोबाइल कनेक्शन की या लैपटॉप कनेक्शन या आपका नॉर्मल आपके जो आपने नेट यूज कर रहे हैं उसमें अभी आपका जो है अभी थोड़ा सा अप डाउन चल रहा होगा, तो बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। हाँ, बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं और ये जो आपके score card जारी हुए हैं, इस score card में नॉर्मलाइजेशन का ऐसा प्रभाव पड़ा है कि बहुत सारे बच्चों के नंबर 20-20, 28-28 नंबर एड ऑन हो गए हैं और बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जिनके नंबर माइनस हो गए हैं। तो जिनके नंबर 20 से 28 एड ऑन हुए हैं वो तो ये मानकर चलें कि उनका फाइनल सिलेक्शन होगा ही होगा, क्योंकि 20 से 28 नंबर बढ़ना मतलब अपने आप में उन्हें एकदम सिलेक्शन के एकदम नियर बाई पहुंचा देना है। हाँ, जिनके नंबर कम हुए हैं, बहुत सारे बच्चों के नंबर कम हुए हैं कमेंट में जैसा पता चल रहा है, तो आपका अगर देखा जाए अगर नंबर कम है तो ये एक चिंता का विषय है, लेकिन फिर भी अभी घबराने की आवश्यकता नहीं है। अभी score card जारी हुए हैं, आप धैर्यता से अपना score card देखें और बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है।
अभी आपका जो है, अगर आप इस score card को देखेंगे, जैसा मैंने अभी आपको दिखाया कि भाई आपका ये जो score card है इसे आप तेईस पांच दो हजार तेईस तक देख सकते हैं। तेईस मई तक आपका ये score card दिखेगा, तो बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। और score card कहीं और किसी अन्य वेबसाइट या इंटरफेस में आप भरोसा भी मत करिएगा, क्योंकि वो आपको हो सकता है कुछ नंबर्स दिखाए लेकिन वो सही नहीं होंगे। आपको अगर ऑथेंटिक चेक करना है तो वो ऑथेंटिसिटी आपको जो है वो SSC की वेबसाइट पे ही मिलेगी। आपको यहां अपना यूजर नेम डालना है, password डालना है। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपके नंबर बढ़े हैं या घटे हैं, फिर उस हिसाब से हम फाइनल कट ऑफ जो है आपके उस डाटा के अनुसार ही आपकी फाइनल कट ऑफ जो है हम उसे बनाकर आपके सामने प्रस्तुत होंगे। जिन बच्चों का नंबर्स बढ़े हैं उन सबको बहुत सारी शुभकामनाएं कि उन्हें फायदा मिला है, लेकिन जिनके कम हुए हैं उन्हें भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है। अभी जस्ट score card है, आप लोग एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आपके नंबर्स कितने आ रहे हैं अभी ये जो score card आया है। धन्यवाद।